नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा Bone Tool के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan, जिसपे कि मैं जो है कार्टून लगाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो है 8 कार्टून लगाया हूँ, जिसमें कि मेहनत का फल जो है अभी 3-4 दिन पहले ही लगाया हूँ। अगर दोस्तों इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरा चैनल जो है जल्दी ग्रोथ हो सके। तो दोस्तों इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों हमने टूल्स के बारे में आपको दिखाए थे यहाँ पे जो भी टूल्स है पीछे के वीडियो में, अगर नहीं देखें तो पहले उसको देख लीजिए, तभी आगे आपको वीडियो समझ आएगा। अदरवाइज आप बीच-बीच में आप लोग पूछते हैं कि इस Tool का यूज कैसे होता है, इस Tool का यूज कैसे होता है। तो प्लीज़ दोस्तों आशा करता हूँ पहले वीडियो आप देखे होंगे पीछे का, जो Bone Tool है उसका यूज कैसे किया जाता है। दोस्तों बेसिकली Bone Tool का जो यूज है वो कोई भी कैरेक्टर को जो है एनिमेशन करने के तौर पे यूज किया जाता है, लेकिन आप किसी भी चीज़ को एनिमेट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो कैरेक्टर हो। मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ। हर, हर टाइप के जो कैरेक्टर होते हैं या कोई भी शेप या साइज है उसको आप एनिमेट कर सकते हैं। मान लीजिए हम पहला जो है एक सैंपल दिखाता हूँ आपको। हमने यहाँ पे क्या किए, इस टाइप से 3 शेप क्रिएट किए। अब मैं चाहता हूँ इसको कुछ एनिमेशन करने के लिए, लेकिन सिंपल एनिमेशन नहीं, Bone Tool की मदद से। तो हम क्या करेंगे, पहले हम सभी को जो है यहाँ से सेलेक्ट करके F8 press करेंगे। ये Bone Tool जो है कोई भी सिंबल पे ही यूज कर सकते हैं, अदरवाइज यूज नहीं कर सकते। इसको हम सिंबल में कन्वर्ट करते हैं और जब भी Animate CC में यूज करते हैं तो हमारा जो पॉइंटर होता है, जो आपका यहाँ पे पॉइंटर बोल सकते हैं इसको, इसको आपको सेट करना पड़ता है कि आप कहाँ से इसको एनिमेशन कराना चाहते हैं। तो मैं इसको क्या करता हूँ, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, इसको मैं जो है यहाँ पे कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। तो ये जो है इसके थ्रू एनिमेशन होगा, जैसे इस टाइप से। अब मैं इस पे Bone Tool अप्लाई करता हूँ। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे Bone Tool शो हो रहा है। अगर दोस्तों Bone Tool आपके पास शो नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे पॉइंटर नीचे दिया हुआ है 3, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं कोई भी टूल्स को।
तो चलिए Bone Tool को सेलेक्ट करते हैं यहाँ से। अब मैं क्या करता हूँ, ड्रैग करता हूँ सिंपल। आप देख सकते हैं इस पॉइंटर को सेलेक्ट कर लिया और इस पॉइंटर पे हम ड्रैग करके छोड़ देते हैं। ये जो है सिर्फ पॉइंटर पे ही ड्रैग होता, आप बीच में करेंगे तो ये नहीं होगा। आप देख सकते हैं। तो हम इस पॉइंटर पे क्लिक कर देते हैं। अब हम इसको एनिमेशन कर सकते हैं, इस पे क्लिक करते हैं। आप देखिए कुछ इस टाइप से एनिमेशन जो है इस पे अप्लाई हो गया है। आप अगर इस टाइप के एनिमेशन कराना चाहते हैं Bone Tool की मदद से तो आप करा सकते हैं। अब मैं एक और एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। एक सिंपल सा जो है हम कैरेक्टर बनाने की कोशिश करते हैं और उस पर हम Bone Tool का अप्लाई करेंगे। तो मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ। डिलीट करने के बाद मान लीजिए हमारे पास एक कैरेक्टर मैं बनाता हूँ सिंपल सा। मान लीजिए एक एक इसका हेड हो गया, ये इसको एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। इस टाइप जो है एक मान लो हमारा कैरेक्टर है कुछ इस टाइप से। अब मैं इस पे जो है Bone Tool अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा और सभी का जो है एनिमेशन पॉइंट जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं कि आपका एनिमेशन कहाँ से होना चाहिए। मैं क्या करता हूँ, इस पर एक सिंपल सा जो है Bone Tool अप्लाई करके दिखाता हूँ। ये हमारा कैरेक्टर है, हम इस पे जो है Bone Tool अप्लाई करके दिखाऊंगा आपको। हम क्या करते हैं, पहले सभी को हम साइड में कर लेते हैं, जो कि इसका पॉइंटर है हमें सही से विजिबल हो। तो ये हमारा यहाँ पे रख देते हैं और ये इसको यहाँ पे, ये यहाँ पे। हम बाद में जब जो है Bone Tool अप्लाई कर देंगे तो फिर से हम सेट कर लेंगे। और ये जो है हमारा यहाँ पे हो गया। और एक, एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने यहाँ पे दो लगाया हूँ, ये सिर्फ Bone Tool को जो है अप्लाई करने में हेल्प करता है। और इसका पॉइंटर यहाँ पे है, इसका यहाँ पे है, तो इसको भी मैं साइड कर लेता हूँ और इसको भी मैं यहाँ से साइड कर लेता हूँ। हम अब अप्लाई करके दिखाता हूँ। यहाँ से हम Bone Tool को लेंगे और एक यहाँ से पॉइंटर हम इसमें मिलाते हैं और यहाँ से मैं इस पॉइंटर पे मिलाता हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है, और इस पॉइंटर से मैं यहाँ मिलाता हूँ। इस टाइप से मिल गया। अब आप चाहें तो इसको जो है यहाँ से खिसका सकते हैं जहाँ पे आपको चाहिए, ये यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस पॉइंटर से हम जो है यहाँ से Bone Tool सेलेक्ट करते हैं, इस पॉइंटर से हम हाथ को सेलेक्ट करेंगे इस टाइप से। ये अभी सेलेक्ट नहीं हुआ तो इसको मैं साइड करके यहाँ से इसी टाइप से इधर से हम इसको जोड़ेंगे, इस टाइप से जुड़ गया। अब यहाँ से जो है हम पैर को जोड़ेंगे, इसको भी मैं थोड़ा सा साइड कर लेता हूँ, जोड़ने में आसानी होता है। यहाँ से मैं इस तरफ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से मैं यहाँ। अब हमारा जो है सारा जो शेप है वो जो है Bone Tool से अटैच हो गया। अब हम इसको क्या करेंगे, सिंपल वे में इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, इसको यहाँ पे। तो ये हमारा जो है सारा देख सकते हैं Bone Tool से कनेक्ट हो गया है। अब इसमें क्या है, एक और चीज़ देखने वाली बात है कि हमारा जो चाहते हैं ऊपर हो, जैसे देखिए ये जो है ये हमें नीचे चाहिए, ये हाथ का ऊपर चाहिए, तो उसके लिए सिंपल क्या करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं जो भी चीज़ को ऊपर करना है, और कंट्रोल और जो माउस कीबोर्ड का अप की है उसको दबाते हैं तो ये ऊपर आ जाएगा। जिसको भी आपको ऊपर करना है सेलेक्ट करके ऊपर कर सकते हैं। कंट्रोल अप की से इसको हम नीचे रहने देते हैं। और जो ये शेप है, इस शेप को हम क्या करेंगे, यहाँ से जाते हैं अल्फ़ा में और इसको कर देंगे जीरो, तो ये हमारा शेप हट गया। ये सिर्फ पॉइंटर के तौर पे यूज होता है। अब आप इसको देखेंगे, आप कुछ टाइप जो है इस टाइप से एनिमेशन इसको करा सकते हैं, आप देख सकते हैं। अब यहाँ से देखिए एक चीज़ और हो रहा है कि यहाँ से इसका पॉइंटर हिल रहा है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ से हम जाते हैं, इसको कर देते हैं जीरो मूवमेंट। अभी देखिए अब वहाँ से वो नहीं हिलेगा। अब जहाँ से भी हिल रहा है, देखिए ये भी हिल रहा है, तो हम इसको क्या करेंगे, इस पॉइंटर को क्लिक करते हैं और यहाँ से हम जीरो कर देंगे। ये ठीक है, ये भी ठीक है, अब कोई भी हिल नहीं रहा। अब मैं इसको जो है थोड़ा सा एनिमेशन करके दिखाता हूँ। तीस फ्रेम तक जाते हैं, एफ सिक्स लगाते हैं। हम इसमें कोई भी जो है इसको करा कर दिखाता हूँ मैं। मान लीजिए यहाँ पे आया तो ये जो है कुछ इस टाइप से आया, और ये जो है कुछ इस टाइप से आया। आप देख सकते हैं इसमें जो है इस टाइप से एनिमेशन हो गया। अब यहाँ पे आने के बाद क्या है, फिर से एफ सिक्स लगाए और मैं चाहता हूँ इस हाथ को मैं सिंपल रख दूँ और इस हाथ को मैं ऊपर करना चाहता हूँ यहाँ पे।
देखिए आपको मैं चला के दिखाता हूँ। देखिए तो इस टाइप से जो है आप कोई भी कैरेक्टर पे, इस टाइप से दोस्तों कोई भी कैरेक्टर पे आप Bone Tool का अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ से हेड जो है इसके हेड को भी आप एनिमेट कर सकते हैं। मान लीजिए इसको इस तरफ रखें, इसको इस तरफ रखें, कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, देखिए इस टाइप से दोस्तों इसमें एनिमेशन लग गया। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.